Audio Jungle.
हेलो दोस्तों, स्वागत आपका एक और नई वीडियो के साथ। तो 2024 भी आ गया दोस्तों और गर्मी भी आ चुकी है। तो मैं भी आपके लिए एक वीडियो स्टार्ट कर रहा हूँ दोबारा से कि कूलर का कनेक्शन कैसे अलग अलग तरह से किया जाता है। तो हमारी पहली वीडियो आ गई है दोस्तों। सबसे पहले हम लेके आए हैं, हमारे पास है एक कूलर की मोटर और उसमें चार तार फोर वायर का मोटर है। तो आपके पास ये वीडियो आपके लिए बनाई गई दोस्तों। इस रेगुलेटर से हमारी ये चार तार मोटर की है जो कूलर की, कैसे कनेक्शन करेंगे और कैसे हम पूरा चलाएंगे प्रोसीजर, पूरा डिटेल में वीडियो बताऊंगा, बने रहिए हमारे साथ और बिल्कुल अच्छे से बताऊंगा। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। सबसे पहले आप अपनी मोटर को देखिए। मोटर की आपकी चार वायर आ रही है और एक साइड आ रही होगी दोस्तों दो वायर। जैसे ये मेरी मोटर है, ये देखिए यहाँ से दोस्तों, ये एक साइड से हमारी चार कलर की वायर निकल रही है, रेड, ब्लैक, वाइट और ब्लू, ठीक है। और एक साइड हमारी दो निकल रही है कोई भी, तो जो हमारी साइड दूसरी साइड निकल रही है दो, वो हमारी है इस सेल की, कैपेसिटर की, कंडेंसर की। अलग अलग नाम बता दिया आपको, जो भी आपके बोलते हो। तो ये हमारा है फोर यू एफ का, आप देख सकते हैं। अगर आपके पास नहीं है तो ऐसा मार्केट से लेके आए, नया लेके आए, जैसा भी आपके सही हो। तो ये हम इन दोनों के साथ कैसे भी लगा देंगे, कोई प्लस माइनस का कोई चक्कर नहीं है दोस्तों, सीधा बस कनेक्शन कर दें जैसे मर्जी। इन इन तारों का इतना ही काम होता है। यहाँ सीधा सेल लगा दिया जाता है। ये देखिए दोस्तों, दो वायर इसकी थी, दो वायर सेल की थी, कोई सी भी कैसे भी जोड़ दी हमने, इसका कनेक्शन कंप्लीट है। इन दोनों को टेप कर देंगे और साइड में कर देंगे। ये मेरा काम कंप्लीट इसका। अब आते हैं हमारे जो मेन कनेक्शन है, जिससे हमारी मोटर कंट्रोल होगी। दोस्तों ये देखिए, ये है मेरे पास चार वायर और इसी में है दोस्तों चार पॉइंट। तो चारों इसी में नहीं लगानी हमें, इसे चलाएं चलाने के लिए हमें एक सप्लाई की जरूरत पड़ेगी, जो मेरी मेन सप्लाई की तार होगी, जो आपके बाहर से मेन प्लग से आ रही होगी, मेरे पास है ये। आपके पास तीन वाली होगी चाहे दो वाली होगी, कनेक्शन बिल्कुल सेम होंगे, टेंशन मत लीजिए। आपके पास अगर कूलर लीड है उसमें तीन कलर की वायर आ रही है तो भी मैं बता दूंगा अभी, और अगर दो है तो सीधा आसानी होगी। तो ये दो वायर आपके पास और हो जाएगी, यानी चार वायर हमारी ये कूलर की है और दो वायर हमारी बाहर से जो करंट की सप्लाई आएगी। तो पहले इन कूलर वालों को कनेक्शन समझ लीजिए, इन रेगुलेटर में कैसे लगाना है। तो आपके पास एक रेगुलेटर है, उसमें आप पीछे देखिए दोस्तों ध्यान से कि हमारे यहाँ पे नंबर वन, नंबर टू ऐसे लिखा होगा। ये देखिए दोस्तों, एक नंबर, दो नंबर, तीन नंबर और एक में अलग जो हमारी एक पिन होगी वो अंदर की साइड होगी थोड़ी अलग तीनों से, उसमें हमारा एन लिखा होगा और ये अलग पिन होगी, इससे पता लग जाएगा कि ये तीनों से अलग है। इसमें हमें एक वायर दूसरी में करंट की लगानी है। अगर और ऐसा रेगुलेटर है, ये देखिए दूसरा दो रेगुलेटर है मेरे पास, आप समझ सकते हैं।
कोई सा भी हो सकता है। सब में एक नंबर, दो नंबर, तीन नंबर लिखा होगा, इसमें भी एक, दो, तीन लिखा हुआ है। तो क्या करना है, ये चारों वायर पकड़ी, इस ब्लू वाली को हमने अलग किया, इसको हमने साइड में किया, ये हमारे पास तीन वायर बच गई, ठीक है। ब्लू वाली को निकालने के बाद तीन बची है, उन तीनों को क्या करना है, रेगुलेटर के पीछे एक नंबर, दो नंबर, तीन नंबर में तीनों को लगा देना है। कैसे भी लगा दो, कोई चक्कर नहीं है, जैसा आपको सही लगे बस लगाना है, एक नंबर, दो नंबर, तीन नंबर में, नंबर वाइज जैसे मर्जी लगा दीजिए आप ऐसे ऐसे करके, ठीक है। और मैं लगा लेता हूँ, फिर आपको आगे बताता हूँ। तो दोस्तों मैंने जैसा आपको बताया था, ये देख सकते हैं रेगुलेटर में मैंने इस नीली वाली तार को छोड़कर जो हमारी चार मोटर में से तार आ रही थी, चार तार मोटर में से निकल रही थी, नीली वाली को मैंने अलग किया। तीन अब मैंने आपको बताया रेगुलेटर के पीछे एक नंबर, दो नंबर, तीन नंबर लिखा होगा। जैसे आपको अगर यहाँ से तीन नंबर है तो ऐसे लगा दीजिए, कैसे भी लगा दीजिए, लेकिन लगाना एक दो तीन में है नंबर वाई, ठीक है। ये हमारी पिन जो सबसे अलग दिख रही है ये हमारी बच गई है। इसमें यहाँ पे पॉइंट लिखा हुआ कि एन, एन लिखा हुआ है। इसमें हमें क्या करना है, अब जो अब आती है बात दोस्तों मेन करंट की, कि हम सप्लाई किसमें पॉइंट में देंगे तब हमारी ये चलेगी। ये वाली वायर है जो, ये देख सकते हैं मेरे पास दो वायर है और हमारे पास यहाँ पे बचे हैं दो पॉइंट, दो पॉइंट बचे हैं दोस्तों, ठीक है। ज्यादा कोई उलझन नहीं है इन पॉइंट काम में। दो वायर मेरे पास करंट की आ रही है और दो ही पॉइंट हमारे बचे हैं सीधे से, ये देख लीजिए। एक रेगुलेटर का ये पॉइंट बचा है, एक नीली तार बची है। तो मैंने क्या किया, बाहर से कोई दो करंट की तार आ रही थी दोस्तों, कोई सी भी एक लेनी है, वो नीली वाली के साथ सीधा डायरेक्ट जोड़ देना है। ये देखिए दोस्तों, ये डायरेक्ट जोड़ दिया, इन दोनों का कभी काम कंप्लीट है। अब जो दूसरी बची है दोस्तों, वो सीधा हम इसमें लगा देंगे, बस सिंपल सा काम है दोस्तों, ज्यादा कोई मुश्किल वाली बात नहीं है। आप बिल्कुल घर पे आराम से कर सकते हैं। वीडियो में बिल्कुल डिटेल में बता रहा हूँ मैं अच्छे से। अभी भी आपको कोई दिक्कत लग रही है तो मुझे कमेंट में कीजिए, किस तरह का आपको चाहिए, किस तरह का आपका कूलर है, मैं आपको <clears throat> कमेंट में बताइए मुझे। मेरा नंबर भी मिल जाएगा आपको, ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं व्हाट्सएप का, उसमें भी आपको हेल्प मिलेगी। अब दोस्तों आपने देख लिया, ये मैंने नीली के साथ लगा दी है। करंट वाली जो दो वायर आ रही थी उसमें से एक करंट भी कोई भी लगा दी दोस्तों, मेरे पास नीली थी उसमें नीली जोड़ दी है, वो कोई चक्कर नहीं। आपके पास लाल है तो लाल जोड़ दीजिए। ये एक तार जोड़ी, इन दोनों को टेप करके हम साइड में कर देंगे और दूसरी वाली हमने जो एन लिखा हुआ था उसमें लगा दी है। वो तीन मैंने आपको बताई दिया, इतना ही काम था दोस्तों कनेक्शन का। अब हम इसकी टेस्टिंग करेंगे। सब कुछ आप टेप करके फिर ही टेस्टिंग करिए। ये तो मैं अपने रिस्क पे चला रहा हूँ, मुझे है का पता, इसकी नॉलेज है। अगर आप चला के टेस्टिंग करना चाहते हैं तो सबसे पहले वायरिंग को टेप करें जरूर। ये मोटर हमारी चल चुकी है, यानी हमारे कनेक्शन बिल्कुल सही है। ये देखिए दोस्तों बंद हो गया। अब मैं इसको चलाऊंगा। ठीक है दोस्तों, कनेक्शन हमारे बिल्कुल सही है।
ये देखिए अब आपको दिख जाएगा, मैं थोड़ा आगे कर देता हूँ। ये देखिए चला, इसको फेंक दिया। तो बिल्कुल सही है कनेक्शन हमारे, सब कुछ सही बताया मैंने आपको, और इतना डिटेल में तो आपको कोई नहीं बताएगा दोस्तों। और ठीक है दोस्तों, तो वीडियो हमारी पूरी हो चुकी है। जैसे कि अब मैंने आपको बताया था कि कूलर का कनेक्शन कैसे करें। अब मैं आगे वीडियो और लेकर आऊंगा, अलग अलग तरह से बनाऊंगा। तो जिस प्रकार की आपको वीडियो चाहिए मुझे कमेंट में बताइए कि मेरा इस कूल, इस टाइप का कूलर है, इस टाइप की वायरिंग चाहिए मुझे, तो मैं अगली वीडियो उस बारे में बताऊंगा। तो वीडियो अच्छी लगी दोस्तों जरूर लाइक करें, शेयर करें, चैनल पर नए तो सब्सक्राइब करें, बिना बिल्कुल मत जाइए दोस्तों, ठीक है। और मिलते हैं अगली वीडियो में दोस्तों। जय हिंद, जय भारत।